देश और विदेश में विख्यात उमरिया जिले के पाली में स्थित प्राचीन माता बिरासीन के मंदिर में नवरात्र पर्व बड़े ही हर्शुलास के साथ मनाया जा रहा है मंदिर संचालन समीती के संरक्षन वर जिले के कलेक्टर सोम वंची ने अपनी धर्म पतनी के साथ माता बिरासीन की पूजा अर्चना आर्ती हवन कर घट की स्थापना की बही जोती जलाकर मनुकामना जवारा कलशो वे स्थापना का शुभारंब किया गौर तलिभें की मंदिर में सुरक्षा व्यवस्था के लिए पुलिस बल भी तैनात किये गए हैं दर्शनार्थियों के लिए रेलिंग की व्यवस्था की गई नवरात्र के पहले दिन भारी संख्या में दर्शनार्थियों ने माता की अराधना कर व्रत का आरंब किया किया जाएगा। भी हमारे आयोजाने अनुस्ठाने वो शांति पूर्वक और हर्ष उल्लास के साथ मनाई जाए जाए हैं आज बैठकी मनाई जाए रही हैं बैठकी की घट स्थापना ग्यारा बज के तेसे मिट से सुरू हुआ है और पहुने बारा बजे के आसपास श्री माननी कलेक्टर महो दर्शनार्थी भक्तगण हैं जो कलस वह उनके लिए दरवाजे जोतिक खोल दिया गया है जो सभी लोग अपनी दीप प्रिज्रित कर रहे हैं मातारानी के विसर्चन साथ तारीक को मातारानी के भव जवारा जुलूस मंदिर प्रांगण से निकल करके पूरे मार्केट से भूंते हुए सकरा तालाब में विसर्चित होगा मा विरासनी मंदिर के प्रांगण में आज प्रिथम दिवस जिले के सम्मानी कलेक्टर महोदैद्वारा पूर परंपरा के अनुसार घट स्थापना का पूजन और कलस स्थापना की पूजन की गई और उसके बाद बाहर से बहुत दूर दूर से जहां स्थालू आज घट स्थापना कराने के लिए जवारे और मनोकामना कलस बोने के लिए मंदिर प्रांगण में उपस्थित होते हैं मा विरासनी की ख्याती और उनकी महिमा इतनी अधिक है कि हर साल धालू के संख्या में निरंदर व्रद्धी होती जा रही है और ऐसा चमतकार है मा का ऐसा आसी रुआद है कि कोई भी मनोकामना हो हमेशा पूरी होती है ऐसा देखा गया है ऐसा जन सुरूती है और ऐसा लोग